स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर। दोस्तों, आज हम एक ऐसे महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करेंगे जिसका यूज हमारे साइट पर अक्सर होता है और काफ़ी जानकारियाँ, काफ़ी चर्चा होने के बाद भी हम अक्सर जो है साइट पे इसके लिए गलती कर देते हैं। तो आज हम बात करेंगे development length और Lap length की। पहले समझने का प्रयास करते हैं कि क्या development length और Lap length एक ही चीज़ है, क्या अलग-अलग चीज़ है, इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं और इसकी वैल्यूज कोडल प्रोविजंस में क्या है और प्रैक्टिकली हम क्या करते हैं और इसके थम्स रूल क्या है जो कि हमें याद रहने चाहिए। तो पहले ये समझते हैं कि development length है क्या। दोस्तों, जब development length जो है that is the minimum length of bar required to transfer a load from one member to another member. ठीक है, ये क्या है आपका, सपोज कीजिए ये beam है, ये आपका column है। तो यहां पे क्या हो रहा है, beam से column में लोड ट्रांसफर हो रहा है। तो this length from here to here, this is called development length. इस लेंथ को हम क्या बोलते हैं, development length. ये development length क्या है, तो minimum length required to transfer the stress from beam to column, एक मेंबर से दूसरे मेंबर पे। अब इसी तरह अगर आप इसको नीचे देखेंगे, ये लोड मान लीजिए नीचे चला गया यहाँ पे footing में, ठीक है, ये आपका footing है। तो ये जो सरिया आया यहाँ आया, हम इसको इस तरह से बेंड करते हैं, तो जो ये जो लेंथ है that is called development length. ये क्या कर रहा है, column का जो लोड है इसको कहाँ ट्रांसफर कर रहा है, footing में। तो बहुत सिंपल है कि जहां भी लोड का transfer one member to another member हो, उसको हम क्या कहते हैं, development length कहते हैं। Lap length में क्या होता है, देखिए ये beam है, ये सरिया यहां से आया, यहाँ पे ये कटेल हो गया और यहां से हमने एक दूसरा सरिया यहां डाला। तो ये जो लैप है, ये जो लेंथ है, ये जो लेंथ है, इसको हम कहते हैं Lap length. ये क्या कर रहा है कि यहां से स्ट्रेस को यहां ट्रांसफर कर रहा है, या ये, ये स्ट्रेस अगर ऐसे मूव कर रहा है तो स्ट्रेस को इस बार से इस बार में ट्रांसफर कर रहा है। तो Lap length क्या है, is the minimum length required to transfer the stress from one steel bar to another steel bar. ठीक है, यही इसका डिफरेंस है। अगर आपको इंटरव्यू में बहुत फेवरेट क्वेश्चन है, ये इंटरव्यू में अक्सर पूछा जाता है, तो अगर आपसे कोई ये पूछे इंटरव्यू में तो आपको यही बताना है और यही डिफरेंस है। दूसरा इसका डिफरेंस जो है इसकी कैलकुलेशन में है, इस, इसको जिस तरह से निकालते हैं, कैलकुलेट करते हैं, उसमें यह है। तो development length का कैलकुलेशन के लिए आपको एक फॉर्मूला याद होगा, आपने पढ़ा होगा, L D is equal to diameter into sigma S divided by four into tau B D. ठीक है दोस्तों, तो development length वही होगा जो ये फॉर्मूला कैलकुलेट करेगा। ठीक है, अब Lap length क्या होगी, फॉर्मूला कैसे कैलकुलेट होता है मैं अभी बता रहा हूं आपको। Lap length क्या होता है, इज द मैक्सिमम, ठीक है ना, जो मैक्सिमम होगा एल डी और thirty times diameter of the bar, इसमें से जो मैक्सिमम होगा, ठीक है ना, ये होगा आपका Lap length. तो कहने का मतलब आपको एल डी इसी फॉर्मूला पे कंसंट्रेट करना है अगर आपको development length को समझना है तो। आप, हम जो थंब रूल लेते हैं वो सभी, आप सभी जानते हैं कि हम थंब रूल में इसको फिफ्टी डी लेते हैं, ठीक है ना। कैसे, इसी फॉर्मूले से आता है, इसको हम समझने का प्रयास करें। अगर आप इस फॉर्मूले को समझ जाइएगा तो पूरा development length का और Lap length का कंसेप्ट भी सब आप समझिएगा। मैं एक वीडियो इस पर ऑलरेडी बना चुका हूं lap zone के बारे में, तो उस वीडियो में भी आप जाके देख सकते हैं। लेकिन इस फॉर्मूले को समझिए, बहुत क्लियर है। ये आपका डायमेंशन ऑफ द बार है, टेन ट्वेंटी जो भी आप यूज करते हैं। ये जो है this is the stress in the member, ठीक है ना, ड्यू टू डिजाइन लोड, ठीक है ना। ये है सिग्मा एस। ये किसको कैसे लेंगे, मान लीजिए आपने F E four one five use किया, ठीक है, या आपने एफ ई फाइव हंड्रेड यूज किया, तो ये फोर वन फाइव और फाइव हंड्रेड ये आपको I S one seven eight six में इस सरिया का डेजिग्नेशन है, ठीक है ना। ये क्या है, फोर वन फाइव क्या डिनोट करता है, ये this is the yield stress, ठीक है ना, yield stress. Four one five is the yield stress. अगर ये फाइव हंड्रेड डेजिग्नेशन है तो five hundred is the yield stress in newton per M M square, ठीक है। तो अगर किसी सरिया का डेजिग्नेशन फोर वन फाइव अगर ये डेजिग्नेशन है तो इसका मतलब ये हुआ कि इस सरिया का yield stress four hundred fifty newton per M M square है, इसका five hundred newton per M M square है। ये यील्ड स्ट्रेस है, टेंसाइल स्ट्रेस नहीं है। इस बात को बहुत ध्यान से समझिएगा कि हम जो यहाँ पे डेजिग्नेशन देते हैं, this is not the tensile stress, this is the yield stress. कभी-कभी ऐसा होता है जब टेस्टिंग करने के लिए इसकी, इसको जब हम टेस्टिंग करने के लिए टीटीएम में जब इसको ब्रेक करते हैं तो यील्ड नहीं मिलता है। तो यील्ड नहीं मिलेगा तो हम इसको क्या लेंगे, पॉइंट टू परसेंट प्रूफ स्ट्रेस, ये हम कैलकुलेट करते हैं इसका ग्राफ से, ये हुक्स लॉ में है, आप सभी जानते हैं। तो ये हो गया। अब सिग्मा एस का वैल्यू हमको यहीं से लेना है। ये जो डेजिग्नेशन है यही सिग्मा एस है, क्योंकि सिग्मा एस का वैल्यू इससे कम होगा, यह आप सभी को पता है कि कम होगा क्योंकि ये सेफर साइड में है, तो हमारा ये सेफर साइड में जाएगा, इसीलिए हम इसको सिंपली आपका जो यील्ड स्ट्रेस है हम इसी को पुट कर दें। हालांकि सिग्मा एस का वैल्यू ये नहीं है बार में, ये इसका यील्ड स्ट्रेस है, लेकिन हम ये सेफर साइड में है, इसीलिए हम मैक्सिमम जो आ सकता है वो यही आ सकता है, तो हम इसको पुट कर देंगे। फोर आपको पता है। अब सारा खेल जो है इसका है टो बीडी का, इस चीज को आपको समझना है। ये आपको पता है, ये पता है, ये पता है, ये पता है, तो इस फॉर्मूला में सिर्फ और सिर्फ टो बीडी है जो आपको समझने की आवश्यकता है, ठीक है। अब देखिए टो बीडी जो है ये क्या है, this is the design bond stress, ठीक है। तो डिजाइन बॉन्ड स्ट्रेस जो है यही सारा चीज डिपेंड करेगा इसी पे कि हमारा जो है development length क्या है, और ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है development length के, मतलब टो बीडी ज्यादा होगा तो development length कम होगा, ठीक है ना। अब ये टो बीडी किस चीज पे डिपेंड करता है, इसको समझने के लिए आपको IS 456 में जाना पड़ेगा, और मैंने एक यहाँ पे टेबल लिखा है, आप भी देख लीजिए, IS 26.2.1.1 ये टेबल है, इसमें this is the value of tau BD, ठीक है, मतलब डिजाइन बॉन्ड स्ट्रेस का वैल्यू है। आप इसमें देख सकते हैं कि जैसे जैसे स्ट्रेंथ बढ़ रहा है कंक्रीट का, वैसे वैसे टो बीडी का वैल्यू भी बढ़ रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि टो बीडी का value directly proportional to strength of the concrete. Strength of the concrete बढ़ेगा तो टो बीडी का वैल्यू बढ़ेगा, ठीक है ना। टो बीडी का वैल्यू बढ़ेगा तो development length घटेगा, ठीक है ना। इस इक्वेशन को आप समझ लीजिए। सिग्मा एस का वैल्यू बढ़ेगा तो, तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, तो इसका अगर, अगर यील्ड स्ट्रेस बढ़ेगा कोई भी सरिया का, मतलब आप हायर डेजिग्नेशन का सरिया यूज कीजिएगा तो development length बढ़ेगा। तो इस इक्वेशन को समझिए। अच्छा, ये है आपका टेबल प्लेन बार के लिए, ठीक है ना। फ्लेक्सरल, फ्लेक्सरल बार के लिए इसमें आपको 60% ऐड करना पड़ेगा। अभी मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूं कि ये इसका लेंथ कैसे निकालते हैं। जैसे आपने मान लीजिए सरिया यूज किया है 20 एम एम का, ठीक है, 20 एम एम का सरिया आपने यूज किया, ग्रेड क्या है F E four one five, ठीक है, और कंक्रीट का ग्रेड क्या है, एम मान लीजिए आपने 30 यूज किया, एम थर्टी, ठीक है। तो आपका development length क्या होगा, बहुत सिंपल, हम फॉर्मूला में पुट करेंगे sigma S divided by four into आपका टो बी डी। अब देखिए ये डायमीटर आपको पता है 20 इंटू सिग्मा एस पता है 415 divided by 4 into tau B D का वैल्यू आपको पता है एम थर्टी के लिए 1.5, ठीक है। और इसमें अगर आप फ्लेक्सरल के लिए यूज कर रहे हैं, सॉरी ये आप अगर <clears throat> ये प्लेन बार्स के लिए है और डिफॉर्म्ड बार के लिए, डिफॉर्म्ड बार के लिए आपका 60% यूज करना है। डिफॉर्म्ड बार मतलब टीएमटी बार, जो I S one seven, I S one seven eight six में जो बार है उसके लिए हम 60% और इंक्रीज करते हैं। ये प्लेन बार के लिए, ये आप देख सकते हैं I S twenty six point two point one point one का ये नोट में लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसको आप 1.6 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये वैल्यू आपका आएगा twenty into eight sixty four M M. ये आपका सरिया ट्वेंटी एम एम का है, 20 से डिवाइड करेंगे तो L D is equal to आ जाएगा आपका 43 times diameter of the bar, ठीक है। तो ये आपका आ गया development length एल डी। और जब आप Lap length की बात करेंगे तो ये क्या होना चाहिए, थर्टी डी या फोर्टी थ्री डी, जो सबसे ज्यादा है तो ये आपका हो जाएगा Lap length भी फोर्टी थ्री डी। तो इस केस में जो हमने ये एग्जाम्पल लिया था, ये एग्जाम्पल, इस केस में Lap length और development length दोनों बराबर होता है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होगा। ये डिपेंड करेगा आपका कौन सा ग्रेड का आप कंक्रीट यूज कर रहे हैं, कौन सा ग्रेड का स्टील यूज कर रहे हैं, और मेंबर जो है डिफॉर्म्ड है या प्लेन है, फ्लेक्सरल में है या कंप्रेशन में है। इसमें एक पॉइंट और है कि अगर मेंबर जो है कंप्रेशन में है तो हम उसको टेंशन से 1.25% जो है बीडी का वैल्यू को और इंक्रीज कर देते हैं। मतलब क्या है वो देखिए, इसका क्या मतलब है ये मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं।
देखिए ये आपका column है, ये beam है, ठीक है। अब ये आपका development length इधर से आ गया और जो नीचे मेंबर है वो ऐसे चला गया। तो ये जो development length है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है ना, इसको अगर आप कहिएगा एल डी वन और यहाँ से जो development length है this one, अगर आप इसको कहिएगा एल डी टू, तो क्या एल डी वन और एल डी टू ये बराबर है? होगा? नहीं होगा। एल डी वन मतलब यहाँ से जो development length आप कैलकुलेट कीजिएगा और यहाँ से जो development length कैलकुलेट कीजिएगा वो बराबर नहीं होगा, क्योंकि एक टेंशन में एक मेंबर है और एक मेंबर कंप्रेशन में है। तो जब हम कंप्रेशन में जो मेंबर लेते हैं तो हम टेंशन मेंबर से टो बी डी का वैल्यू को 1.25% बढ़ा देते हैं। ये तो बात हुई आपका वैल्यूज की कि development length और lap length में क्या डिफरेंस है। एक और बहुत बड़ा डिफरेंस है जो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, वो डिफरेंस ये है कि <clears throat> फिर से आप हम वहीं आते हैं, ये आपका column है, ये beam है, ठीक है दोस्तों, ये आपका column है। आपने यहाँ पे development length दे दिया, ठीक है ना, यहाँ से आपने ये development length प्रोवाइड कर दिया। अब आप यहाँ पे आपने यहाँ पे lap length प्रोवाइड किया। Beam में जो है lap zone ऊपर होता है, टॉप मेंबर जो है beam का, इस पर मैंने एक बहुत बेहतरीन वीडियो बनाया हुआ है कि कौन सा मेंबर column में कहाँ पे लैप देना है, कहाँ पे लैप नहीं देना है, कौन सा lap zone है, कौन सा lap zone नहीं है। Beam के केस में अगर ऊपर वाले सरिये में आपको लैप देना है तो आपको बीच में देना है, यहाँ से एल बाई फोर छोड़ के, इधर से एल बाई फोर छोड़ के, अगर इधर column यहाँ पे है तो ये L by L by four छोड़ के, और ये बीच वाला जो एल बाई टू है यहाँ पे आपको Lapping देना है, क्योंकि लोड जब ऊपर से आएगा तो ऊपर वाले मेंबर पे कंप्रेशन होगा। तो जहां भी टेंशन होता है सरिये में, जब जहां टेंशन सरिया में पैदा होगा वहां पे आपको लैप नहीं प्रोवाइड करना है। जहां पे कंप्रेशन होगा वो Lapping Zone होता है, जहां पे आपका टेंशन है वो नो Lapping Zone होता है। तो beam के केस में क्या होगा, आपका ये Lapping Zone है, this is the Lapping Zone. तो आप जब यहाँ लैप प्रोवाइड कीजिएगा तो ये आपका मान लीजिए एल डी है, ठीक है। अब देखिए जो बात मैं आपको समझाने का कोशिश कर रहा हूँ कि ये <clears throat> जो लेंथ है ये आपका development length है, लेकिन इस लेंथ को आप अवॉइड कर सकते हैं। आप यहाँ क्या दे सकते हैं, आप यहाँ पे मैकेनिकल कनेक्शन प्रोवाइड कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, मैकेनिकल कनेक्शन। ये आपको पूछा जा सकता है, कहीं भी क्वेश्चन आ सकता है कि मैकेनिकल कनेक्शन क्या है। तो इसमें दो तरह के कनेक्शन जो है आपके IS में प्रोवाइड किए गए हैं, IS 456 और IS 13920। ये दोनों स्टैंडर्ड को आप जो है फॉलो कर सकते हैं। इसके लिए पहला है Welding और दूसरा है कपलिंग। ठीक है दोस्तों, अब <clears throat> Welding और कपलिंग IS code तो Welding भी अलाउ करता है फॉर दस, जो भी सरिया 36 mm से ज़्यादा अगर है सरिया, तो IS code ये कहता है लैप स्प्लाइसिंग के क्लॉज में कि आप इसको जो है प्रोवाइड कर सकते हैं Welding. आप 26.2.5.1 का एक क्लॉज देखिएगा, मैं इसको पढ़ के बता रहा हूं कि lap splices shall not be used for bars larger than 36 mm। For larger diameter bars may be welded, may be welded, may be welded, ये ध्यान रखिएगा। In case when welding is not practicable, lapping of bars larger than 36 mm may be permitted, in which case additional spiral should be provided around the lapped bar. ये बहुत क्लियर कट प्रोविजन है कि आप Welding कर सकते हैं, लेकिन उसके कई कंडीशन है। Lapping करने के लिए भी आपको जो है उसके IS में जाना पड़ेगा, उसके प्रोविजंस फॉलो करेंगे। लेकिन जो सबसे बढ़िया रिकमेंडेड तरीका है वो है कपलिंग। ठीक है, Welding क्यों नहीं करना चाहिए, Welding नहीं करना चाहिए, बेसिकली मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ, Welding नहीं करना चाहिए। हालांकि IS में दिया हुआ है, लेकिन Welding से बढ़िया आपका जो तरीका है वो है कपलिंग। कपलिंग में क्या है, आप इस लेंथ को आप सेव कर सकते हैं। कपलिंग में क्या होता है कि आप यहाँ पे डालिए, यहाँ पे एक coupler लगाइए, ठीक है ना, और बस ये coupler क्या होता है, एक तरह का थ्रेड होता है। इसमें ये थ्रेड इधर से आया, ये थ्रेड इधर से आया, तो ये जो लोड है इधर से आया लोड, इस लोड को इसने ट्रांसमिट कर दिया विदाउट Lapping। तो डिफरेंस क्या हुआ कि lap length को हम मैकेनिकल कनेक्शन से सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, लेकिन development length को हम सब्स्टिट्यूट नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे आपके पास क्या सब्स्टिट्यूशन है, कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है, आपको Lap length then, आपको जो है development length देना ही पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे हम कपलिंग कर सकते हैं। कपलिंग के और दो तीन फायदे हैं। पहला तो ये आपका, अगर आपका डाया 25 एम एम से ज़्यादा है, प्रैक्टिकल मैं बात कर रहा हूँ अब प्रैक्टिकली, अगर आपका डाया 25 एम एम से ज़्यादा है और अगर आप कपलिंग यूज कर रहे हैं तो ये आपके लिए कमर्शियल, कमर्शियली वायबल है, आपका पैसा बच सकता है। लेकिन अगर कम डाया के बारे में 10 एम एम, 12 एम एम या 16 एम एम के बारे में अगर आप कपलिंग यूज कीजिएगा तो जो आप coupler का कॉस्ट है और जो आपका <clears throat> बाकी कॉस्ट है उसके कारण जो है आपको इसमें महंगा पड़ेगा। तो इसीलिए हम लोगों को कोशिश ये करनी चाहिए कि अगर ज़्यादा एम एम का वायर है, 32 एम एम है, 25 एम एम है, 36 एम एम है, 40 एम एम है, तो उस केस में coupler ही प्रोवाइड करना चाहिए। Coupler का एक फायदा तो ये है कि आपका जो है पैसा बच रहा है। दूसरा, ये जो इसका जो अलाइनमेंट है ये बिल्कुल अलाइंड है। जैसे आप वर्टिकल के केस में क्या होता है कि आपका ये सरिया आया, ठीक है, आप जब नीचे वाला सरिया को जाएंगे तो यहाँ पे आपको जॉगलिंग करना पड़ेगा ऐसे। तो इसमें क्या होता है, स्ट्रेस का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, स्ट्रेस कंसंट्रेशन, मतलब एक सरिया से दूसरे सरिया, दूसरे से तीसरा, तो बहुत सारा सरिया होगा इसमें, ठीक है ना। तो वो आपका जो है स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन बहुत ज्यादा होता है। दूसरा क्या है कि देखिए, जब आप coupler यूज करेंगे, ठीक है ना, तो coupler जो है वो आपका सिर्फ सरिया का स्ट्रेंथ पे डिपेंड कर रहा है लोड ट्रांसफर के लिए। लेकिन जब आप लैप यूज कर रहे हैं तो लैप में क्या होता है कि कंक्रीट का भी स्ट्रेंथ होता है, कंक्रीट के थ्रू स्ट्रेस ट्रांसफर होता है। तो कभी-कभी अगर ऐसा हो गया कि कंक्रीट लूज हो गया, मान लीजिए, ठीक है, आपने यहाँ लैप लगाया हुआ है, कंक्रीट, ये कंक्रीट अगर लूज हो गया तो आपका बॉन्ड भी लूज होगा और आपका यहाँ से जो है लोड ट्रांसफर नहीं हो पाएगा। ये अगर कंक्रीट ही लूज हो गया, ये कंक्रीट, तो ये लोड ट्रांसफर नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर आपने इसमें coupler किया होता, यहाँ पे coupler लगाया होता, तो ये कंक्रीट अगर लूज भी हो गया होता, यहाँ इधर का कंक्रीट, तब भी ये पूरा लोड ट्रांसफर हो जा, हो गया होता। तो ज्यादा सेफ्टी प्रोवाइड करने के लिए coupler जो है that does not depends upon the strength of the concrete, वो डायरेक्ट लोड जो है बार के बार के थ्रू ट्रांसफर कर देता है। लेकिन जब आप Lapping करेंगे तो आपका जो लैप स्ट्रेंथ है वो that depends upon the strength of the concrete. ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। दूसरा, coupler का एक ये फायदा होता है कि जब आप <clears throat> lap provide करते हैं तो जैसे ये beam है सपोज, ठीक है ना, ये beam है यहाँ, तो beam में ये, ये जो है टॉप में ये lapping zone है, ठीक है ना। बॉटम का सरिया के लिए ये Lapping Zone है, इधर और इधर। मतलब जो भी आपको लैपिंग प्रोवाइड करना है बॉटम बार में, वो यहाँ करना है और यहाँ करना है beam के केस में। और टॉप बार में अगर आपको लैपिंग प्रोवाइड करना है तो इसमें करना है, ठीक है ना। लेकिन अगर आप coupler प्रोवाइड करते हैं तो कपलिंग आप कहीं भी कर सकते हैं थ्रू आउट द बार, ठीक है ना। मतलब आपको यहाँ पे coupler प्रोवाइड करना है, आप यहाँ पे कपलिंग प्रोवाइड कर सकते हैं। तो कहीं भी आपको कोई Lapping Zone में प्रोवाइड करना है coupler, ऐसा जरूरी नहीं है। दूसरा क्या होता है कि आपको स्टैगरिंग 50% जो है बार शुड बी स्टैगर्ड। तो अगर आपको मान लीजिए यहाँ से, यहाँ से आपको जो है मान लीजिए लैपिंग आपने प्रोवाइड किया ऐसे, ठीक है, ऐसे, तो अगर चार बार हैं तो आपको जो है यहाँ से मैक्सिमम आप 50% ऑफ द बार एक जगह होगा, दूसरा 50% ऑफ द बार दूसरे जगह होगा। इसको बोलते हैं स्टैगरिंग, ठीक है। तो लैप के केस में आपको स्टैगरिंग मस्ट है as per IS provision, but अगर आप कपलिंग कर रहे हैं तो कपलिंग के केस में आप कहीं भी यूज कर सकते हैं। तो इसीलिए Lap length जो है लैप से बढ़िया जो है कपलिंग है। तो आज के लिए इतना ही, किसी और वीडियो में किसी और मुद्दे पर बात करेंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा तो कृपया सब्सक्राइब कर दीजिए, तो इस तरह के वीडियो आपको मिलते रहेंगे। और अगर किसी विशेष टॉपिक पर अगर आपको कोई वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं प्रयास करूंगा कि आपके सभी सवालों के जवाब दिए जाएं। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।